तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि यदि आपके किसी भी वीडियो पे Copyright claim आ गया है तो आप Copyright claim kaise hata सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसको हटाने का एक बहुत नॉर्मल प्रोसेस है। आप अगर किसी आपकी वीडियो पे Copyright claim आ जाता है तो उसको डिलीट मत करिएगा। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, Copyright claim आते ही वीडियो को वो डिलीट कर देते। तो अगर ऐसा आपके साथ हुआ है तो आप उसको डिलीट मत करिएगा, ये वीडियो देखिएगा और इस वीडियो को देखने के बाद आपका Copyright claim 100% से हट जाएगा। और दोस्तों उस वीडियो से आपको अर्निंग भी होगा, क्योंकि जिस वीडियो पे Copyright claim आ जाता है उससे आपको कोई भी अर्निंग नहीं होता, बट जब आप इस Copyright claim को हटा देंगे तो आपको उस वीडियो से अर्निंग भी होगा। तो चलिए चलते हैं अपने मोबाइल लैपटॉप की स्क्रीन पर और आपको सिखाते हैं Copyright claim को Remove करना।
तो दोस्तों ये मैंने अपना चैनल ओपन कर लिया है क्रोम में। चैनल ओपन होने के बाद यहाँ पर लेफ़्ट साइड पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सेकंड नंबर पे वीडियो का, यहाँ पे। तो मैं इस ऑप्शन को यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, ये वाले ऑप्शन को सेकंड नंबर पे है। इसको क्लिक करने के बाद आपके सामने आपकी वीडियोस आ जाएंगी। तो अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दिखाया जा रहा है कि मेरी इस वाली वीडियो पे Copyright claim है। तो इसको मैं कैसे Remove करूँगा? Copyright claim जहाँ पे लिखा हुआ है इस पे मैं एक बारी टच करूँगा। अब टच करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आ जाएगा सी डिटेल का, तो यहाँ पर मैं सी डिटेल पे क्लिक कर दूंगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सी डिटेल के बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा और यहाँ पर दिखाया जाएगा, देखिए कि भाई कितने टाइम से और कितने टाइमिंग तक आपकी वीडियो में कोई म्यूजिक आया है जिसकी वजह से Copyright claim है। यानी मेरी इस वीडियो में 14 सेकंड से और 55 सेकंड तक कोई म्यूजिक यूज़ हुआ है जिसकी वजह से Copyright claim मुझे आ गया है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं मोनेटाइजेशन ऑफ है, क्योंकि जिस वीडियो पे आपका Copyright claim आ जाता है उसका मोनेटाइजेशन ऑन नहीं होता। तो सिंपली इसको क्या करना है, सेलेक्ट एक्शन जो लिखा हुआ है ब्लू कलर में, तो सेलेक्ट एक्शन को मैं क्लिक करूँगा। यहाँ पे आपके सामने तीन ऑप्शन आएंगे, ट्रिम और ट्रिम आउट सेगमेंट, दूसरा आएगा रिप्लेस सॉन्ग और तीसरा आएगा म्यूट सॉन्ग। इसका आप थोड़ा मतलब समझ लीजिए। ट्रिम का तो ये मतलब है कि जिस पार्ट में मेरा ये म्यूजिक आया है जिसमें Copyright claim है, यानी 14 सेकंड से 55 सेकंड तक अगर मैं इसको ट्रिम करूं तो ये वीडियो से हट जाएगा इतना पार्ट। सेकंड वाले ऑप्शन का मतलब है रिप्लेस सॉन्ग।
यानी जिस म्यूजिक की वजह से मुझे Copyright claim आया है उसको मैं रिप्लेस कर सकता हूँ। और थर्ड ऑप्शन का मतलब है म्यूट सॉन्ग, यानी जितने भी टाइमिंग पे मेरे Copyright claim आया है चौदह सेकंड से पचपन के बीच में, उसको मैं यहाँ से म्यूट कर सकता हूँ। तो इसका सबसे अच्छा तरीका क्या है, इसको आप सेकंड वाले ऑप्शन को क्लिक करिए, रिप्लेस सॉन्ग को, क्योंकि अगर आप ट्रिम करेंगे या म्यूट करेंगे तो आपका जो वीडियो है वो थोड़ा सा बिगड़ जाएगा, वो अच्छा नहीं लगेगा देखने वाले को फिर। तो इसको रिप्लेस सॉन्ग पे मैं क्लिक करूँगा। अब रिप्लेस सॉन्ग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने फिर से एक नया पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको एक बहुत सारा सॉन्ग का लिस्ट दिखाया जाएगा। ये देखिए कितना सारा सॉन्ग का लिस्ट यहाँ पर मेरे सामने आ चुका है। ये पूरा का पूरा कॉपीराइट फ्री सॉन्ग है, इसको आप बेफिक्र वीडियो में यूज़ कर सकते हैं, ये youtube का ही सॉन्ग है। तो यहाँ पे आप इसको प्ले कर करके देख सकते हैं, ये प्ले का निशान आ रहा है यहाँ पर, तो इसको आप यहाँ पे प्ले कर करके भी देख सकते हैं। तो जो भी मुझे यहाँ पे सॉन्ग पसंद हो मैं क्या करूँगा, उसको मैं एक बारी टच करूँगा। जैसे मुझे पहले वाला सॉन्ग लगाना है तो मैं इसको एक बारी टच करूँगा और उसके बाद यहाँ पे ऐड पे मैं क्लिक कर दूँगा। तो सिंपली मैंने यहाँ पे ऐड पे क्लिक कर दिया। तो ऐड पे क्लिक होते ही ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पर देखिए दिखाया जा रहा है ये वाला जो सेलिंग है टाइटल वो दिखाया जा रहा है। यहाँ पर देखिए ये टाइटल आ गया ब्लू कलर में। तो इसको अब क्या करेंगे, सिंपली हम यहाँ से फाइनली सेव पे क्लिक कर देंगे। तो मैंने यहाँ पर सेव पे एक बार क्लिक किया, उसके बाद दोबारा से आपको यहाँ पे सेव पे क्लिक करना पड़ेगा। तो हम दोबारा से इसको सेव पर क्लिक कर देते हैं। एक चीज़ का आप दोस्तों ध्यान रखिए, जब आप ये प्रोसीजर करते हैं Copyright claim हटाने का, तो तुरंत से आपका Copyright claim नहीं हटेगा, बल्कि इसको 24 घंटे लग जाएंगे Copyright claim को हटने में। ये चीज़ आप ध्यान रखें। बहुत सारे लोग सवाल करते हैं कि सर Copyright claim नहीं हटा, तो इसको 24 घंटे लग जाएंगे Copyright claim को हटने में, तो कोई दिक्कत वाला बात नहीं है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thanks for watching.